Hello guys, you are going to learn for forever. Learn for forever welcomes you.
Good morning dear students and respected parents. आज ये अपनी एट्थ क्लास की टेंथ Worksheet है, सब्जेक्ट रहेगा इंग्लिश। और इसमें बच्चों हम नाउन, प्रोनाउन, एडजेक्टिव्स इन चीज़ों को समझेंगे, सीखेंगे और इसके अलावा कुछ विशेष चीज़ें भी आपको आज सीखने को मिलेंगी मेरे द्वारा। तो चलिए शुरू करते हैं यहाँ से। ये देख रहे हैं आप, ईंटें हैं, ये ब्रिक्स, और ब्रिक्स कैसी होती है? हार्ड होती है, आपको पता है। दूसरा देखें नाइफ, तो नाइफ कैसे होता है आपको भी पता है ये चीज़, ये शार्प होता है। और पीलो, पीलो मीन्स तकिया, तो तकिया हमेशा सॉफ्ट ही होगा, जब तो सोने में आरामदायक रहेगा, ठीक है। उसके बाद है केक। केक कैसा होता है? केक होता है बच्चों स्वीट, ये हम सब जानते हैं। तो यहाँ से हम करेंगे स्वीट, आ, एक सेकेंड, केक हो जाएगा स्वीट। और प्लांट कैसा होता है? ग्रीन होता है, तो ईजिली यहाँ से ग्रीन लेंगे। और सन हमेशा चमक चमकता है, जब भी हमें दिखेगा चमकता हुआ दिखेगा, दैट इज ब्राइट। ये आपने आसानी से कर लिया, बहुत ईजी था। अब इसको करते हैं राइट साइड में। यहाँ लिखा हुआ है write three words to describe a rose. एक रोज को डिस्क्राइब करने के लिए तीन वर्ड्स कौन-कौन से हैं। तो ये हम देख रहे हैं कि रोज को डिस्क्राइब करने के लिए तीन वर्ड्स लिखे हुए हैं। उसके बाद अगला अपने पास जो है दूसरा क्वेश्चन देखिए इसी में का कि write three words to describe yourself, यानी कि अपने बारे में डिस्क्राइब करने के लिए तीन वर्ड्स बताइए। तो अपने बारे में हर आदमी ये कहता है कि मैं ऑनेस्ट हूँ, यानी कि ईमानदार हूँ। दूसरा वर्ड जो इंसान बताता है कॉन्फिडेंट, है ना। और तीसरा हो सकता है हेल्पफुल या फिर फ्रेंडली, आप जो चाहें यूज कर सकते हैं। उसके बाद अगला देखते हैं, ये तीसरा होगा, यहाँ गलत थोड़ा सा लिख गया है। तो तीसरे में है write three words to describe your favourite food. जो आप खाना पसंद करते हैं, जो भी भोजन आपका सबसे पसंदीदा है उसके बारे में बताना है, तीन वर्ड्स। तो खाना या तो कुछ लोग स्वीट्स खाते हैं, नॉर्मल मीठा लगे थोड़ा, है ना, नॉर्मल हो मतलब, या फिर कुछ लोग स्पाइसी खाते हैं। तो आप इसमें यूज कर सकते हैं स्वीट और स्पाइसी। सेकंड होगा टेस्टी, ऑब्वियसली भोजन टेस्टी ही होना चाहिए। और थर्ड हो जाएगा डिलीशियस, जायकेदार, मतलब टेस्टी के साथ साथ थोड़ा मज़ा आ जाए, है ना, मज़ा वाला, इस तरीके का होना चाहिए।
अगला देखेंगे ये, और ये है आपका चौथा। चौथा है write three words to describe your mother father. हम अपने मम्मी पापा के बारे में डिस्क्राइब करेंगे तो ऑब्वियसली सबको पता है, हम मुझे पता है, आपको पता है कि हमारे मम्मी पापा कितने हार्ड वर्किंग होते हैं, मेहनती होते हैं। पहला हो जाएगा हार्ड वर्किंग। दूसरा, वो हमारा ख्याल रखते हैं, दे आर केयरिंग, तो दूसरा हो जाएगा केयरिंग। और तीसरा, हमें ता उम्र लाइफ लॉन्ग क्या करते हैं, हमारा सपोर्ट करते हैं, हर जगह हर चीज़ में हमारी मदद करते हैं, तो ये हो जाएगा सपोर्टिव तीसरा। ठीक है, अगला देखेंगे ये वाला फिफ्थ है, write three words to describe your clothes that you are wearing. अपने कपड़े जो आपने पहन रखे हैं इस टाइम या पहनते हैं, कुछ भी मान लीजिए, उनको डिस्क्राइब करेंगे, उनके बारे में बताएंगे कुछ। डिस्क्राइब करने का मतलब होता है बच्चों बताना, है ना। तो कपड़े के बारे में कैसे बताएंगे आप? जो भी कपड़े हम पहनते हैं, सबसे पहली चीज़ ध्यान रखने वाली बात ये होती है कि दैट शुड बी क्लीन। पहला पॉइंट हो जाएगा क्लीन। सेकंड चीज़, the cloth which you are wearing और you will wear that should be soft, comfortable, आरामदायक होना चाहिए। ये नहीं पहनते ही लगे शरीर में खुजली मचाने। कई बार ऐसे कपड़े होते हैं, है ना। क्या आप इस बात को मानते हैं कि उस ऐसे कपड़े भी होते हैं कभी कभी हमें, हमने पहना है इस तरीके का जो पहनते ही खुजली मचा देता है? अगर आप सही मानते हैं, ऐसा महसूस किया आपने, तो कमेंट में मुझे बताइए कि हाँ सर, हमें, मेरे साथ भी ऐसा हुआ है। ठीक है, तो दूसरा हो जाएगा अपना सॉफ्ट एंड कंफर्टेबल होना चाहिए, सॉफ्ट और कंफर्टेबल। थर्ड हो जाएगा वेल स्टिच्ड, यानी कि अच्छा सा सिला हो हर जगह से बढ़िया से। आई इट मीन तीसरा ये लिखिए कि फिटिंग का होना चाहिए, शरीर के नाप के अनुसार होना चाहिए। अगर कपड़ा आप खूब खूब टाइट पहन लें तो भी अच्छा नहीं लगेगा, और खूब ढीला पहन लें तो भी अच्छा नहीं लगेगा और नुकसानदायक है, है ना। हल्का नॉर्मल चलेगा। तो इस बात का खास तौर से ध्यान रखना होता है। अब बच्चों शुरू होता है अपना बहुत ही इम्पोर्टेंट पॉइंट, और यहाँ से करना है हमको, यहाँ से अच्छा भी लगेगा आपको, बहुत कुछ जानने को मिलेगा यहाँ से। सर्कल द adjectives, ये बच्चों डी साइलेंट हो जाता है और इसको हम पढ़ते हैं adjectives. Circle the adjectives in the passage and fill them in the blanks below. ये जो ब्लैंक्स है ना, ये इनमें हमें भरने हैं। क्या भरने हैं बच्चों? adjectives. adjectives कहाँ से मिलेंगे हमें? यहाँ से मिलेंगे। इसको पढ़ेंगे और इसमें से ढूंढेंगे। कैसे ढूंढेंगे? ढूंढने के पीछे जो तरीका है वो जान लीजिए आप। adjectives होता क्या है पहले इसको समझिए। Adjectives are those words which qualifies और डिस्क्राइब अ नाउन और pronoun.
समझ गए? एडजेक्टिव वे शब्द होते हैं जो किसी नाउन या प्रोनाउन को डिस्क्राइब करते हैं, उसके बारे में बताते हैं, उसको ही संबंधित होते हैं वो, उन्हीं शब्दों को एडजेक्टिव कहा जाता है। तो एक बार पढ़िए फिर आपको समझ में आएगा, ठीक है। यहाँ देखिएगा, अ लिटिल बॉय, किसकी बात हो रही है? बॉय की। बॉय कैसा? लिटिल। तो नाउन हो गया बॉय, बॉय नाउन हो ना। नाउन क्या होता है? कोई भी नाम नाउन होता है, ये आप जानते हैं, वो किसी भी चीज़ का हो सकता है। और बॉय कैसा? छोटा बॉय, यहाँ पे बिग भी हो सकता था, बिग बॉय। तो बिग या फिर लिटिल, ये दोनों किसके बारे में बता रहे हैं? इस बॉय के बारे में। तो जो भी शब्द नाउन के बारे में बताए, उसको डिस्क्राइब करे, उसको क्वालिफाई करे, वो क्या होता है? एडजेक्टिव्स। तो यहाँ पहला आ गया अपना एडजेक्टिव, क्लियर है। दूसरा देखिए, a little boy named Raju put on his warm jacket. क्या पहरा उसने? जैकेट पहरा। अच्छा, जैकेट कैसा है? वार्म। तो यहाँ पे क्या आएगा? वार्म, ठीक है। ध्यान दीजिएगा, जैकेट के बारे में बता रहा है, जैकेट क्या है? नाउन है। तो वार्म क्या हो गया? जैकेट को क्वालिफाई कर रहा है ना, गर्म जैकेट बता रहा है, तो गर्म क्या हो गया? एडजेक्टिव हो गया, जो नाउन जैकेट के बारे में बता रहा है। एंड वेंट आउटसाइड, और बाहर चला गया। कौन? राजू जैकेट पहन के बाहर गया। Outside his cosy home, cosy मतलब होता है आरामदायक। तो यहाँ कोजी किसके बारे में बता रहा है? होम के बारे में। अपने घर से, आरामदायक घर से वो बाहर जाता है। तो होम कैसा है? कोजी यानी कि आरामदायक है। होम नाउन हो गया और नाउन के बारे में बता रहा है कोजी, तो कोजी क्या हो गया? ये एडजेक्टिव हो गया। तो यहाँ आ जाएगा कोजी, ठीक है। अगला देखिए, it was a cold night. कैसी नाइट थी? Cold night. नाइट तो है, रात है, लेकिन रात कैसी है? कोल्ड है। तो कोल्ड किसको क्वालिफाई कर रहा है, किसके बारे में बता रहा है? नाइट के बारे में। तो यहाँ पे कोल्ड क्या हो गया? एडजेक्टिव, यहाँ ये आ जाएगा एडजेक्टिव नाउन कोल्ड, ठीक है। With a clear sky, it was a cold night, रात कैसी थी? कोल्ड थी, ठंडी की रात थी। विथ क्लियर स्काई, स्काई कैसी थी? चमक रही थी, मतलब साफ थी, क्लियर बिल्कुल, तारे दिख रहे थे आसानी से। तो क्लियर क्या हो गया? एडजेक्टिव हो गया, जो स्काई नाउन के बारे में बता रहा है। तो यहाँ पे आ जाएगा क्लियर। कोई दिक्कत? समझ रहे हैं आसानी से आप? The stars were bright and he looked at the beautiful constellation. आगे देखिएगा, इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि जो नाउन होता है ना, और जो, जो भी एडजेक्टिव होता है वो नाउन के पहले भी लग सकता है और बाद में भी लग सकता है। इसको ऐसे समझिए, आप नोट्स बना सकते हैं इसका।
The adjectives can be before or after that noun which it's qualifying or describing. जैसे यहाँ देखिए, the stars were bright, stars के बारे में बता रहा है, यहाँ स्टार लिखा है ना, स्टार के बारे में क्या बता रहा है, the stars were bright. Star कैसे थे, चमकीले थे। अभी तक आपने देखा कि हर नाउन के पहले शब्द आ रहा था जो एडजेक्टिव था, लेकिन यहाँ पे क्या हुआ, स्टार पहले आ गया और नाउन, अ, स्टार नाउन पहले आ गया और एडजेक्टिव ब्राइट बाद में आ रहा है। तो ब्राइट किसके बारे में बता रहा है, स्टार के बारे में ही तो बता रहा है। कह रहा है the stars were bright, stars कैसे थे, ब्राइट थे। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, ब्राइट, एडजेक्टिव है ये। देखिए नाउन के बाद आया है, तो एडजेक्टिव जो है नाउन के पहले भी आ सकता है और बाद में भी आ सकता है, ध्यान दीजिएगा। And, and he looked at the beautiful constellation, यहाँ पे फिर देखिए, यहाँ पे पहले आ गया। कॉन्स्टेलेशन क्या है, इसको बोलते हैं, अ, नक्षत्र, अ, ग्रह, तारामंडल, और तारामंडल से पहले आ गया ये ब्यूटीफुल, यहाँ पे बाद में आया था, स्टार्स के बाद में आया था। इस वाक्य को ऐसे भी लिखा जा सकता था, इसी वाक्य को, तो इसमें क्या होता, इसमें ब्राइट पहले आ जाता। He looked at bright stars and beautiful constellation, constellation. जब वो बाहर जाता है राजू तो क्या देखता है, बाहर जाकर तारों को देखता है और आसमान, अ, लुक्ड एट ब्राइट स्टार्स, चमकते हुए तारों को देखता है और, और कॉन्स्टिलेशंस को देखता है, तारे मंडलों को देखता है, एक साथ जो तारे मंडल होते हैं। आपको मैं यहाँ दिखाना चाहूँगा कि कॉन्स्टिलेशन क्या होते हैं, फिर आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। एक सेकेंड, तो ये देखिए, ये है बच्चों कॉन्स्टिलेशन, यानी कि तारामंडल। जब तारे एक पैटर्न बनाते हैं ना इस तरीके का मिलकर, जिनको इमेजिनरी पैटर्न मान लिया जाता है, देखने में एक, एक रूप देते हैं वो, उनको कहते हैं कॉन्स्टिलेशन। ठीक है, क्लियर है। तो अगले अपने उस पर चलते हैं, Worksheet पे आगे देखते हैं। Suddenly he saw a shooting star. उसके बाद वो क्या देखता है राजू, शूटिंग स्टार देखता है। शूटिंग स्टार क्या होता है बच्चों, आपने रात में देखा होगा कहीं, आप में से कईयों ने, अगर आपने देखा है तो मुझे बताइए कमेंट में कि हाँ सर हमने शूटिंग स्टार देखा है, वो आसानी से दिखता है, है ना। एक बार यहाँ देख लीजिए आप, ये है बच्चों शूटिंग स्टार, दिख रहा है आपको शूटिंग स्टार, जो तारा ऐसे तेजी में चलता है यहाँ इस तरीके से, ये शूटिंग स्टार होते हैं। ठीक है, ये आपने ज़रूर देखे होंगे। चलिए अपने Worksheet पे चलते।
तो यहाँ से आप देखिए आगे, he saw a shooting star, उसके बाद ही कुडंट स्टॉप गेजिंग, वह उनको देखते हुए रहना चाहता था, मतलब वो रुक नहीं पाया और उसी को देखता रहा। गेजिंग मतलब होता है, अ, निहारना। एट द स्काई, स्काई में देखता रहा, एंड वंडरिंग, और अपने दिमाग में उसके चल रहे थे, ख्याल आ रहे थे, at the beauty of the night sky, देख के उसको अच्छा लग रहा था, अरे यार कितनी अच्छी अच्छी तारे हैं। अच्छा, शहरों में तो बच्चों हमें ना तारे और आसमान से रात को कोई मतलब ही नहीं होता, जनरली 90% की बात कर रहा हूँ, 2-4% लोगों को देखते हैं, लेकिन गांव में ज़्यादातर लोग आज भी रात में इसका लुत्फ़ उठाते हैं। खैर अब वहाँ भी थोड़ा सा चेंज आ गया है, अब लोग घरों में रहने लग गए हैं रात को। पहले लोग छत पे सोते थे, मैं गर्मियों के दिनों में खुद छत पे सोता था गाँव में। क्या कभी आपने ऐसा आनंद लिया है? चलिए आगे बढ़ते हैं। तो ये हमने कर लिए सारे वर्ड्स। यहाँ पे एक चीज़ और देख लीजिए, ल-, रह गया था, he couldn't stop gazing at the sky, sky यहाँ पे wondering the beauty of the night sky, यहाँ पे सिर्फ ये आ जाएगा beauty of the night sky, night sky के बारे में बता रहा है ये। तो ये है बच्चों अभी तक का worksheet. और यहाँ पे एक चीज़ और देखिए, an adjective is usually placed before a noun. यहाँ पे ये कह रहा है कि एक एडजेक्टिव जो होता है usually placed before a noun, एक नाउन के पहले लगता है, यूजुअली मतलब अक्सर, लेकिन कई बार ऐसा होता है कि वह नाउन के बाद भी लगता है। जैसे हमने यहाँ देखा द स्टार्स वर ब्राइट, तो स्टार्स के बारे में ही तो बता रहा है, ब्राइट, ब्राइट मतलब चमकना, तो यहाँ पे बाद में नहीं, यहाँ पे, अ, पहले नहीं, बिफोर नहीं, यहाँ पे कैसे हुआ है आफ्टर। इसको आप ऐसे लिख लीजिए, समझ लीजिए दोबारा से, the adjective can be before और आफ्टर, दोनों बातें हो सकती हैं। एडजेक्टिव बिफोर भी हो सकता है और आफ्टर भी हो सकता है। जैसे यहाँ पे आफ्टर है, यहाँ पे देखिए ये bright. The adjective can be before और after that noun which it's qualifying और डिस्क्राइबिंग। ये है इसकी डिफिनीशन कि एडजेक्टिव पहले भी हो सकता है और बाद में भी हो सकता है, जो नाउन को क्वालिफाई कर रहा है। ठीक है, I hope बच्चों आप वीडियो को अच्छे से समझ पाए हैं। आपकी समझ बढ़नी चाहिए, मेरा प्रयास यही होता है। और जो आप पढ़ेंगे अ-, एक बार में अच्छे से पढ़ेंगे। Whatever we will learn that would be for forever. So be with learn for forever. Use your own channel. Please like it, like the video, subscribe the channel. We will study like this continuously. So thanks for now students. Take care, stay safe, stay home.